आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार देख के सोला एरपोर्ट का लोकार पर और शिला न्यास किया वैसे करकम में राजपाल मंगु भाई पटेल के साथ मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन जादो समेद कई पदाधिकारी मजूद रहे पटेल साथ बिर्ण सबाद जैक्स बनी नरीन सिंजी तोमर अपने सब्सक्राइम मिल करके ये सोला महा के अंदर एक अधिती एक एरपोर्ट बनाए इसकी सुबादाई भी जना चाहूंगा और कम समय में इतनी बड़ी उफलब्दी हासिल की है जापकार हमारा गौलियर का भव्य टर्मिनल का उद्गाटन हो रहा है वही देश के अंदर 15 एरपोर्ट टर्मिनल 75 वर्ष में ये कभी नहीं हुआ कि एक कारिक्रम में 15 एरपोर्ट टर्मिनल 9811 करोड उपै के पांच नए एरपोर्ट, साथ नए टर्मिनल, तीन टर्मिनलों का भूमी पूजन पंदर एरपोर्ट का कारिक्रम एक साथ प्रदान मंतरीजी के उपस्तिती में किया जा रहा है उत्तर प्रदेश में छेयर पोट उधर गॉलियर में नवनिर्मित जिलायम सत्र नयायले भवन का उत्गाटन किशा गए कारिकरम में मुखमांची डॉक्टर मोहन चातो, क्विंद्रे मंत्री, जोतिरादित सिंधिया, रजपाल, मंगुभाई पतेल, सर्वोच नयायले के नयायमूर्ती, जेके महाश्वरी, मध्यप्रदेश उच नयायले के मुख नयायदीश, रभी मलिंपत, मुख रूप से शिक्षा जगत में हमारे गौलियर नहीं मध्यप्रदेश की आनबान और शान, माधव इंस्टिव टेक्नोलोजी साइंसेज, उस M.I.T.S. को केवल एक नया अकादमिक बिल्डिंग केवल नहीं, लेकिन डीम्ड यूनिवर्सिटी स्टैटिस आज के दिवस पर M.I.T.S. को मिलने जा रहा है मेरे भाई और भेनों, और अगर शिक्षा जगत से हम जाएं, अदो सन्रचना की तरफ, आज प्रदान मंत्री जी, राज्यपाल महदय और मुक्य मंत्री जी के द्वारा, गौलियर का इतिहासिक नवीन हवाई अड़ा, दो लाग पचास हजार स्क्वेर फुट का सोला महिने के अबदी में, गौलियर की संस्कार और संस्कृती को पूर्ण रुप से धारण करके, रेकॉर्ड टाइम में पांच सो करोर रुपए का हवाई अड़ा का लोकारपन भी हुआ है, मेरे भाई और मैं। और न्याई लाई किसे जुड़ेवे किसी पक्षक में कोई आउशकता होगी, लेकिन एक बात अंतता ये बात सही है, कि हमारी सारी विवस्थाओं में सबसे उपर अगर कोई है, तो वो संबंदित पक्षक जो इंतियार कर रहा है, वो गरीब आदमी जिसके मन में न्याई क प्रतिपक्ष गोबिन सिंग ने अपने कारयाले पर प्रसवारता करके खालून रवस्था पनिशना साथते हुए कई सवाल खड़े किया है, जहां नेता प्रतिपक्ष में पुलीस पर आरोब लगाते हुए कि भिन पुलीस बीजेपी के नेताओं के इशारे पर चल रही है और पुलीस अपराचियों पर कोई कारवाई नहीं करती है। दमो में स्वास्त विबाग की बड़ी लापर वही सामने आई है, मामला सदर अस्पताल का है, जहां पर अस्पताल में डॉक्टर का वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वाईरल हुआ है, जिसमें साफ साफ दिखाई दे रहा है कि डॉक्टर शराप के नश्वे में वारल हो गया, वहीं वारल वीडियो ने अस्पताल प्रुफासन सवाल लोग के घेरे में खड़ा करतिया है, जिसमें तेज रफतार का कहर देखने के मेला बताया जा रहा है कि पिक अप वहन में सवार होकर कई लोग अमरवाडा की और रवाना हुए थे, तब ही रास्ते मे अच्वालक बंगाओं के पास तेज रफतार पिक अप वहन का टायर निकल किया, जिससे वहन में सवार सभी लोगों को वहन पलटने के कारण गंभीर चोटे आई हैं, वहीं सभी घायलों को जला अस्पताल में दाखिल कराया गया है, जिसमें एक की हालत नाचिक बनी हुई हैं पुरानपुर के नेपानगर और नावरा के वनुशेत्र में पुलीस संग वन बिभाग ने संग तो फ्लैग मार्च नेकाला जिसमें वन शेत्र में अतिकरमान ना हो और साथी साथ आगामी होली पर पर वन कटाई ना हो वहीं से दोरान ड्रोन कैमरे से भी वन शेत्र की सर्चिंग की गई है ग्वालियर में बदमाशों का खुलेया मातंग देखने को मिल रहा है मामला ग्वालियर थाना इलाके का है जहां पर पाइक सवार बदमाशों ने दिन दाड़े फाइरिंग करती वहीं फाइरिंग में एक युवग गंफी रूप से घाल हो गया है और एक महिला बाल बाल बचकर ये आपको बता देए कि बदमाशों ने मामूली बात को लेकर ताबर तोड आधा दरजन कूलिया बरसा दी और मौके से फरार हो गए जवरातों के लूट करने वाले आरोपियों को पुलिस ने गरफतार कर लिया है मुरैना पुलिस को 40 से दिनों की कड़ी मशक्कत के बाद आखरकार काम्याबी मिली आरोपियों से 2 किलो 100 ग्राम सोना हत्यार और वहन पर आमद हुआ है और पुलिस ने जो हमारे घटना में सनलिप्त दो आरोपी थे उनको राउंड अप किया उनसे पूस्ताच की गई और उनके द्वारए उनके पूरा से जो एक आरोपी है जो एक काफी पूराना शातिर बत्माश है पूर сим in उस पर आइन पार में यदिभी और उनके वैं उसका संबंद था वहां पर जो प्ूराजी थे उनके द्वारए जो सामान है उसको भी बाद में खफाने की नियत से उनहों ने कई जगें छुपा दिया था हमने उनको भी पकड़ा और उनकी निशादही पे हम ने जो ूँ मश्रूका गया हुआ था लगबक तूरा मश्रूक परोड़ का हम लोगों ने उनसे जब्त करने में सफलता हासिल की और इसमें हमारी पूरी टीम ने बहुत इसमें सबी जगे बहुत मैनत की बहुत कई लोगों से मतलब काफी संक्या में लोगों से पूस्ताच की उनके रिष्टेदारों से पूस्ताच की लगबग पूरी रिष्टेदारियां उनकी खांगाल ली उसके अलावा जो जहां-जहां उनकी प्रफलता मिली और लगबकूरा पूर्णे दो करोर का मश्चुका इसमें हम बरामत करना में सब्सक्राइब कि इसमें अभी तीन चार आरोपी शुरुआत में लोगों ने गरफ्तार किये थे उसके बाद देर तीन आरोपी अभी हम लोगों ने और गॉलर में मैमूली बेवा पुलिस को सौप पर कारवाई कि मांगी है अभी मेरी वी आईपी डूटी है दोनों पक्छों को वहां थाने बेठा लिया गया है जैसी वी अपूंकी युचित कारवाई होगी फारिंग हूई है किसने किया है वो उसके जानकाई TVs लेकर जान सुरू जाए है सागर जिले में देवरी कला गर जामर में शराब दुकानदारों की दबंगई लगातार बढ़ती जा रही है निर्दोश मजदूरों को बेरहमी से पीटते नजर आ रहा है ताज़ा मामला महाशे बरात्री की रात्री खरीब एक बचे का है वाड नमबर चार के फूल बाग में गोज़ जामर के मजदूर गुविद राए ने इससे मामले में रिपॉर्ट दर्च कराई है गोलेर पुलीस को बड़ी खामयाबी हाथ लगी जहां यवकी सतरकता से एक शातिर चोर पुलीस की गरफ में आया पर बाइक चुराते हुए दिखाई देरा था पड़ाव पुलिस ने उसमें गंबीरता पूर्बा कारवाई करते हुए एक बहां चोर को ठाया था और पूछताच में उसे हाली में जो चोरी हुई बाइक है उसको उससे बरामत किया है अब यहाली में तो बाइक चुराई थी और पहले पूर में कौन सी चोरियां किया है और उसका किस प्रकार सोधा किया है इसकी अब दास कर रहा हुए उधर मंसौर जिले के गाउन अहरगड में सूरे बंश्री समाज के लोग अनिश्ट कालीन धरने पर बैट गए हैं ने बताई च्वारा है कि धरने पर बैठे लोगों का कहना है कि यदि प्रश्वासन हमारी सुध नहीं लेता है तो भूख खड़ता अलकी चाहेगी गोर तलब है कि पिछले साल 5 फरवरीद 2023 को गाउन नहरगड में संतर अविदास जैन्ती मनाई गई थी और साथी भाजपादवारा विकास यात्रा भी निकाली गई थी जिसमें सुवासरा विधायक एम पूर्व कैबिन मंत्री हर्दीप सिंग डग सिव वही सुर्यवंश्वी समाज के लोगों ने गाउं की जमीन सर्वे नंबर 885 पर सामुदाइक भवन बनवाने की मांग की थी लेकिन अभी तक सुर्यवंश्वी समाज के लिए सामुदाइक भवन के लिए जमीन नहीं दी है जिससे आक्रोश्वीत लोगों ने ये धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया है जमीन हो जाएगी शाषन दुवारा 2 लाक रुपे की सिकर्ष्टी भी हो गई जिसका सामान भी ग्राम पंचार की माध्यम से आच उपा है लेकिन वो भूमी पर कुछ अन्य लोगों का सब्जा मतब वो बता रहा हैं जिसकी वज़े से अब भूमी आवंटगन हो जुकी है अगर हो जुकी है अगर हो जुकी है तो क्या आर्चन क्या रही है में बात बताई है अब हो जो बीवन खत्रा का जो बाला नमर का जो कालम आता है उसमें संत रवीदास सामुदाइक भौन के नाम से नहीं चड़ा हुआ है वो चड़ने के बाद ही सासन और पंचाद दौरा उस पर कारी किया जाएगा अब लोग किन किन मतलब अधिकारी वा जन प्रतिनीतियों से अभी तक मिल चुके है मुराना में गौमाता को राष्ट माता का सम्मान दिलाकर गौमवन्शु हत्या मुक्त राने के लिए राष्ट्वे हैंसक अंधुलन के रूप में भारत बंद का वांचिया गया था जिसके तहर भारत के गौव भक्तों ने अपने अपने प्रतिश्ठानों को बंद रखा और सरकों पर गौमाता राष्ट माता का महा संकल्प लिया गौव सेवकों ने सौरब शर्मा, अंशुल, सिकरवार, प्रशान्त शुकला, रुद्रप्रताप सिंह, रणबंका समेथ तमाम लोग शामिल हुए तो प्राइम मत्र प्रदेश में इतना इन बने रहे है प्राइम टीवी के साथ आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी का संकल्प है कि देश का हर नागरिक पोशित, सशक्त और समर्थ बने जब पूरा विश्व इस सदी की सबसे बड़ी महमारी COVID-19 से जूज रहा था उस दौरान प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के नित्रत्व में भारत सरकार ने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना का संचालन कर देश के गरीबों की खादे सुरक्षा सुनिश्चित की इसी संवेदन शीलता को चारी रखते हुए आज 80 करोड से भी ज्यादा लोगों को मुफतनाच दिया जा रहा है सभी को अनाच पोशित समाच मुफतनाच पोशित समाच मुफतनाच पोशित समाच